का अपने YouTube channel meriClass में स्वागत करता हूँ। जैसा कि रेलवे GROUP D के एग्ज़ाम होने वाले हैं और NtpC CBT 2 का भी एग्ज़ाम जल्द ही होने वाला है, तो आज हम लोग कुछ महत्वपूर्ण ऑप्शनल क्वेश्चन जो कि रेलवे GROUP D में पूछे जाने लगे हैं उनको लेंगे, देखेंगे कि किस प्रकार के फार्मूले बेस्ड क्वेश्चन अब आते हैं। चलिए उससे पहले हम लोग कुछ इसमें देखते हैं। एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर का ही मतलब होता है परमाणु संख्या। परमाणु संख्या को ही परमाणु क्रमांक कहा जाता है। एटॉमिक मास, परमाणु द्रव्यमान, द्रव्यमान संख्या को ही परमाणु भार कहते हैं। यहाँ पर कुछ तत्व दिए गए हैं, उनका परमाणु क्रमांक और परमाणु द्रव्यमान दिया गया है। जैसे हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है और उसकी द्रव्यमान संख्या एक होती है। कैल्शियम का छह होता है परमाणु क्रमांक और उसकी द्रव्यमान संख्या बारह होती है। नाइट्रोजन सात, द्रव्यमान संख्या चौदह, ऑक्सीजन की आठ होती है और उसकी द्रव्यमान संख्या सोलह होती है। कुछ तत्व यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कैल्शियम की द्रव्यमान संख्या चालीस और परमाणु क्रमांक संख्या या परमाणु संख्या बीस, सल्फर का दिया है सोलह, बत्तीस, फास्फोरस का दिया हुआ है पंद्रह, इकतीस, सोडियम का दिया है ग्यारह, तेईस। इन तत्वों की आपको जरूरत पड़ने वाली है, इसलिए मैंने इनको मेंशन कर दिया है। चलिए कुछ क्वेश्चनों को ध्यान से देखते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन उसने पूछा था, सोडियम अर्थात Na में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताइए, में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताइए। ये क्वेश्चन पूछा गया था आपका रेलवे GROUP D में। में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या पूछा गया है, में इलेक्ट्रॉनों की संख्या को बताइए। चलिए <clears throat> जो क्वेश्चन पूछा गया है, चलिए अभी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। <clears throat> Sodium, इसकी परमाणु संख्या कितनी दी गई है, ग्यारह, और इसकी द्रव्यमान संख्या कितनी दी गई है, तेईस। चलिए यहां से हमें पता चल जाएगा। अगर हम इसकी बात करें, इलेक्ट्रॉनों की संख्या सदैव प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है। क्या होती है? इलेक्ट्रॉनों की संख्या सदैव प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है। ठीक है, किसके बराबर होती है? प्रोटॉनों की। प्रोटॉनों की संख्या को ही परमाणु क्रमांक कहा जाता है। ठीक है भैया, प्रोटॉनों की संख्या को ही परमाणु क्रमांक या फिर परमाणु संख्या कहते हैं। क्लियर हो गया बच्चों? क्या कहा जाता है? परमाणु संख्या कहा जाता है। ठीक है, चलिए अच्छी बात है, परमाणु संख्या कहते हैं। अब बात होता है कि फिर द्रव्यमान किसे कहते हैं? द्रव्यमान को ही हम लोग बच्चों परमाणु भार कहते हैं। क्या कहते हैं? द्रव्यमान को ही हम लोग परमाणु भार कहते हैं। अर्थात इसे हम लोग इलेक्ट्रॉन अथवा प्रोटॉन के साथ जब हम न्यूट्रॉन को ऐड कर देते हैं, न्यूट्रॉन को ऐड कर देते हैं तो क्या बन जाता है? ये अथवा है बार की तरीके से, उसे हम परमाणु द्रव्यमान या परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या कहते हैं। अब आप आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे उसने कहा सोडियम की संख्या कितनी होती है, परमाणु क्रमांक संख्या 11 होती है, तो उसने पूछा इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, तो इसमें इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे? 11 होंगे। ठीक है, अब अगर इसमें पूछता कि न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी तो हम लोग किसको निकालते? द्रव्यमान संख्या को। द्रव्यमान संख्या क्या होती है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की। अगर द्रव्यमान संख्या पूछे आपसे तो बच्चों क्या करेंगे? द्रव्यमान संख्या के लिए हम लोग प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन लिखते हैं। प्रोटॉनों की संख्या हमको मालूम है कितनी दे रखी है, जितनी इलेक्ट्रॉन उतने ही प्रोटॉन होते हैं। 11 लिख दिया, न्यूट्रॉन नहीं मालूम है न्यूट्रॉन रख दीजिए। द्रव्यमान संख्या मालूम है कि कितनी होती है इसकी, 23, तो 23 रख दीजिए। तो न्यूट्रॉन इधर ही रहेगा, इधर ये 11 आएगा, माइनस का होगा, आप घटा देंगे तो न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी आ जाएगी बच्चों, 12 आ जाएगी। ठीक है, अब देखिए अगर आपको न्यूट्रॉनों की संख्या मालूम है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी मालूम है, तो क्या आप आसानी से यहां से द्रव्यमान संख्या निकाल सकते हैं? बिल्कुल बच्चों, इनको ऐड कर देंगे हम तो क्या निकल आएगा? द्रव्यमान संख्या निकल आएगी, एटॉमिक मास निकल आएगा। क्या निकल आएगी? द्रव्यमान संख्या निकल आती है। ठीक है, द्रव्यमान संख्या निकल आती है। इसे हम लोग कैपिटल ए से प्रेजेंट करते हैं, अर्थात प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, या फिर हम लोग कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन प्लस न्यूट्रॉन जोड़ेंगे तो क्या निकल आता है? द्रव्यमान संख्या। अब देखिए यहां पर न्यूट्रॉनों की संख्या 12, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉनों की संख्या 11, तो द्रव्यमान संख्या बच्चों कितनी हो जाएगी? 23 हो जाएगी। कितनी हो जाएगी बच्चों? 23 हो जाएगी। तो बस आपको ये कुछ तथ्य याद रखने हैं। इन तत्वों की परमाणु क्रमांक संख्या आपको याद होनी चाहिए और द्रव्यमान संख्या आपको याद होनी चाहिए। आप बड़ी ही आसानी से इलेक्ट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या या फिर प्रोटॉनों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। फिर से एक बार सुनिए, इलेक्ट्रॉनों की संख्या को ही इलेक्ट्रॉनों की संख्या सदैव प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है और प्रोटॉनों की संख्या को ही परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या कहते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब द्रव्यमान संख्या की बात करते हैं। द्रव्यमान संख्या को ही परमाणु भार कहा जाता है। क्या कहते हैं बच्चों? परमाणु भार कहते हैं। परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या निकालने के लिए हम लोग क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉन अथवा प्रोटॉनों के साथ न्यूट्रॉनों को जोड़ देते हैं तो क्या प्राप्त हो जाएगा? द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार प्राप्त हो जाता है। ठीक है, द्रव्यमान संख्या को हम लोग किससे प्रेजेंट करते हैं? कैपिटल ए से बच्चों प्रेजेंट करते हैं। प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन को जोड़ने से ही द्रव्यमान संख्या आ जाती है। चाहे इलेक्ट्रॉन जोड़ दें और न्यूट्रॉन जोड़ दें तो क्या आ जाएगा? आपकी संख्या आ जाएगी। ठीक है बच्चों, चलिए एक दूसरा क्वेश्चन लेते हैं बच्चों। ठीक है, चलिए क्वेश्चन है, कह रहा है आपका कि कैल्शियम कार्बोनेट, ध्यान से सुनिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताएं, में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताइए। चलिए, मैं इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताइए। मैं आपको एक क्वेश्चन बताता हूं बच्चों, इसके बाद आप स्वयं करेंगे। आपको मालूम है, देख लीजिए, आपको मालूम होना चाहिए, फिर से आप एक बार देख लीजिए। यहां पर दिया हुआ है कैल्शियम, इसकी संख्या कितनी है? इसकी परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक संख्या 20 और द्रव्यमान संख्या कितनी है? 40। ठीक है, कार्बन की कितनी होती है बच्चों? 6। ऑक्सीजन की कितनी होती है? 8। चलिए अब इस क्वेश्चन में आ जाते हैं। कैल्शियम, कैल्शियम की परमाणु संख्या कितनी है? परमाणु का मतलब हो गया प्रोटॉनों की संख्या कितनी होती है बच्चों? यहाँ पर 20 होती है। इसकी कितनी होगी? 20 होगी। कार्बन की बच्चों कितनी होती है? कार्बन में जो होते हैं प्रोटॉन, उनकी संख्या कितनी होती है? 6। प्रोटॉनों की संख्या को ही परमाणु संख्या कहते हैं। ठीक है, ऑक्सीजन में कितनी होती है बच्चों? ऑक्सीजन की होती है आपकी प्रोटॉनों की संख्या 8, और ये O3 है तो यहां पर 3 का मल्टीपल हो जाएगा। अब देखिए ये 20 हो गए कैल्शियम के, 6 हो गए कार्बन के, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस हो गए ऑक्सीजन के। परमा प्रोटॉनों की बात कर रहे हैं बच्चों, आप जोड़ दीजिए चौबीस छह तीस, तीस बीस पचास, ये हो गए आपके प्रोटॉन। प्रोटॉनों की संख्या सदैव इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होती है, तो इसमें कुल कितने इलेक्ट्रॉन होंगे बच्चों? कुल इसमें 50 इलेक्ट्रॉन होंगे। कितने होंगे? 50 इलेक्ट्रॉन होंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। यदि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए हैं तो आप जरूर लाइक करें और शेयर करें। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, फिर इसके बाद हम आपको छोड़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 पे देखते हैं उसने क्या पूछा है।
कहा है C O three C O three में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताएं। इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताइए। चलिए लगभग क्वेश्चन आपका वैसे ही है। देखिए मैं अब आपको मालूम है कि कैल्शियम में प्रोटॉनों की संख्या कितनी होती है बच्चों? छह। ठीक है, ऑक्सीजन में कितनी होती है? एट। ये तीन है तो इसमें तीन का मल्टीपल हो जाएगा तो ये कितने हो जाएंगे? चौबीस। कितने हो जाएंगे? चौबीस। कैल्शियम में छह है, कितने हो गए? छह। टोटल कितने हो गए बच्चों? तीस। तो कैल्शियम सी ओ थ्री में आपके टोटल कितने होंगे इलेक्ट्रॉन? आपके इलेक्ट्रॉनों की संख्या बच्चों कितनी हो जाएगी? तीस हो जाएगी। उम्मीद करते हैं कि अब आप किसी भी क्वेश्चन के इलेक्ट्रॉनों की संख्या को निकाल सकते हैं। चलिए अच्छा एक क्वेश्चन और लेते हैं, फिर हम इसको छोड़ते हैं। एक क्वेश्चन और कह रहा है डी टू ओ, भारी जल इसे हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं? भारी जल। ठीक है, इसी प्रकार का आपका दिया जाता है एच टू ओ, साधारण जल। आप इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताएंगे कमेंट बॉक्स पर। एच टू ओ जिसे हम साधारण जल कहते हैं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बच्चों अभी हम लोग निकालते हैं। ठीक है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की परमाणु संख्या कितनी होती है? एक। अब ये दो है तो इसमें दो का मल्टीपल हो जाएगा तो कितने हो गए? दो। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की बात करें तो इसमें कितनी होती है बच्चों? इसमें कितनी होगी? आठ। कितनी होगी बच्चों? आठ। ठीक है, इसमें कितने प्रोटॉन होते हैं? आठ होते हैं बच्चों, तो ये हो जाएगा आपका आठ। ठीक, ऑक्सीजन में। ठीक है, तो टोटल आपके कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? दस। तो एच टू ओ में कितने हुए? दस हो गए आपके। ठीक है बच्चों, अब आपको डी टू ओ में बताना है कि कुल कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। उम्मीद करते हैं कि आप इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन निकालना सीख गए होंगे। वीडियो अच्छी लगे तो अधिक से अधिक लाइक करें, कमेंट करें, जिससे कि हम और क्वेश्चन जो रेलवे GROUP D में पूछे गए थे पिछली बार उनको लेकर आपके सामने आए। उम्मीद करेंगे कि ये आपको वीडियो अच्छे लगेंगे। धन्यवाद।